Hello friends, मैं Monika, आपकी गार्डनर दोस्त। आज आपको इस nursery में लेके आई हूँ, सैर करा देती हूँ। ये मैं यहाँ से निकल रही थी तो ये nursery मुझे यहाँ पे दिखी, तो मैंने कहा आपको भी विज़िट करा देते हैं। हालांकि मैंने यहाँ से ख़रीदा कुछ नहीं है, पॉइंसेटिया एक आधा लिया है बस, और <clears throat> बाकी और कोई प्लांट मैंने लिया नहीं है। आ, आ, पर मुझे लगा कि ये सुंदर सी लग रही है, तो प्लांट लवर मैं भी हूँ, आप हैं तो दिखा देते हैं कि इस nursery में कैसे प्लांट्स रखे हुए हैं, क्या हैं। तो मुझे लगता है यहाँ पे वैसे आज तो क्लाउडी डे है, पता नहीं है, इनके यहाँ धूप शायद मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा नहीं आती है, तो इनके यहाँ सीजनल प्लांट्स तो मुझे कम ही लगे। और मैं भी फर्स्ट टाइम ही आई हूँ, जैसे मैंने कहा मैं यहाँ से निकल रही थी, मैं कभी इस nursery को मैंने विज़िट नहीं किया है और कभी कुछ लिया भी नहीं है, लेकिन अच्छी लग रही थी, बड़ी अच्छी सी अरेंज करा हुआ है इन्होंने प्लांट्स को, तो आपको भी दिखा देते हैं। ये देखिए क्लाउडी वेदर है ना, तो बड़ा डल लग रहे हैं कई कलर्स भी। ये देखिए ये गुलदाउदी हैं, अब थोड़े स्पेंट हो गए हैं बिल्कुल ही। ये कई लोग जिनको नहीं पता वो भी ले, वो ले भी लेंगे इन स्पेंट। देखिए अब इन ये जो गुलदाउदी दिख रहे हैं ना आपको, ये लेने वाले नहीं हैं, ये अब सारे स्पेंट हो चुके हैं, इन्हीं के यहाँ ही ठीक है। अगर आप घर ले जाएंगे इनको, फूल आपको दिख रहा है ना कितना डल है, आप ये ले सकते हैं। इस तरह के पौधे अगर आपने लेने हो तो ले सकते हैं, जिनमें बर्ड बर्ड्स होती हैं। देखिए ये कितना बड़ा सारा पॉनीटेल पाम है, और ये इस तरह से दिख रही हैं। बड़े-बड़े पौधे भी हैं, ये गेंदा है, गुलदाउदी ये लेने वाला नहीं है, इस तरह का हो तो गुलदाउदी ना लिया करें आप। और इधर से एक और रास्ता होगा शायद इधर से इनका, ये देखिए बीच में दोनों तरफ रास्ता बना के पौधे रखे हुए हैं, इंडोर अंदर की तरफ भी रखे हुए हैं, छत पे भी रखे हुए हैं इनके पौधे। लेकिन सीजनल प्लांट्स बहुत ज़्यादा नहीं है, देखा मैंने। और आपको डेकोरेशन के लिए कोई चाहिए हो तो ले सकते हैं। ये आजकल ये बहुत फैशन है ना, सिरेमिक के पॉट्स में छोटे-छोटे पौधे लगा के और छोटे-छोटे शैलो पॉट्स में लगा के रखते हैं, तो वो खूबसूरत लगते हैं। गिफ्ट वगैरह के लिए लोग ये ले जाते हैं। और ऐसे गोल गोल बने हुए टॉपियरी टाइप भी गमलों में पौधे रखे हुए हैं। ये देखिए इनके पॉइंटसेटिया की काफ़ी नंबर काफ़ी लगा मुझे पॉइंटसेटिया का। वैरायटी तो वही है जो सभी नर्सरीज़ में है, ये ऐसे ऊपर भी रखी हुई हैं इन्होंने। थोड़ा सा कोई ना, जैसे कोई कहते हैं ना विदेशी nursery टाइप लुक दिया हुआ है शायद। और ये हेज वाले प्लांट्स हैं और ये बड़े बड़े जो बड़े प्लांट्स होते हैं ना, उनको बड़े सेरेमिक पॉट में रख देते हैं तो वो नेचुरली वो लगने लग जाते हैं कि वो बोनसाई हैं। कोई आपके पास बड़ा, मेरे को भी ये आइडिया अच्छा लगा कि जैसे हमारे पास कोई बारह सोलह इंच के गमले में कोई पौधा होता है या कुछ होता है ना तो उसको हम सिरेमिक के शैलो बड़े सारे पॉट में लगा दो तो वो भी आपको बोनसाई जैसा लगने लग जाएगा अगर दो ढाई तीन फीट का हमारे पास पौधा है तो। ये आइडिया मुझे बहुत अच्छा लगा। और एक मैंने यहाँ देखा कि छोटे छोटे गमलों में, बिल्कुल दो दो इंच के एक एक इंच वाले गमलों में छोटे छोटे में आ, कलांचू की कटिंग लगाई हुई हैं जो बहुत सुंदर लगती हैं। ये जरबेरा है, ये देखिए ये ऐसे साइकिल का कोई डिज़ाइन है। और ये जो ऑरेंज वाला है ये सिरेमिक पॉट है, एक मूछों वाला फेस प्लांटर है ये। बड़े बड़े प्लांट कई तरह के, कई वैरायटीज़ के, ये पीपल लगाया हुआ है इन्होंने। मतलब क्या होता है, हमारी क्रिएटिविटी होती है, एक पौधा लेके उसे शैलो में हम लगा दें तो वो ऐसा लगने लग जाता है, सोच ऐसी हो जाती है कि ये देखो शैलो में लगा हुआ है तो ये बोनसाई होगा। तो थोड़ी सी रूट तो आउट कर दें पौधे की और शैलो में लगा दें तो आपका कोई भी पौधा इस टाइप का लग सकता है। ये जैसा ये इन्होंने बनाया हुआ है, ऐसा एक मोर मैं बना रही हूँ उसका जेड प्लांट का। ग्रीनरी चारों तरफ अच्छी लगती है। देखिए कितने सिरेमिक पॉट्स में लगाए हुए हैं प्लांट्स इन्होंने। और ये मैंने इस पे एक वीडियो भी बनाया हुआ है कि जो अडेनियम जो है, अब पतले पतले अडेनियम मिले हैं आपको, तो उनकी एक चोटी जैसे गूंद दें, जैसे जैसे वो बड़ा होगा और चोटी मोटी होती जाएगी। मैंने इस पर एक छोटे से छोटे छोटे प्लांट्स अडेनियम के लेके तीन उस पर एक वीडियो बनाया हुआ है, आप मेरा सर्च करें तो दिखेगा, हो सके तो मैं ये देखिए ये छोटे वाले पॉट्स हैं छोटे छोटे से, इनमें कलांचू की छोटी छोटी कटिंग लगाई हुई है इन्होंने और उनमें फ्लावर आएंगे, बहुत प्यारे लगेंगे, छोटी छोटी कटिंग्स हैं। ये लोग <clears throat> ले जाते हैं गिफ्ट वगैरह के लिए। इस तरह के जो छोटे छोटे पॉट्स, बड़े पॉट्स, इनके यहाँ भी बहुत सारे हैं, लेकिन मुझे बहुत महंगे लगे वो। ये पॉट्स वगैरह आप जवाहर कला केंद्र से लें, वहाँ पे एग्जीबिशन जो लगती है वहाँ पे बहुत सारे दुकानदार आए हुए होते हैं पॉट वाले। आप किन्हीं से भी, बहुत बड़ा ग्राउंड में लगा होता है, वहाँ से आप लें तो ये सस्ते पड़ते हैं। इन लोगों के यहाँ बहुत महंगे होते हैं ये। देखिए ये इंडोर में इन्होंने ग्लास का बना के कमरा उसमें रखे हुए हैं और इसमें पीस लिली है, एग्लोनिमा की सारी वैरायटीज़ हैं और बहुत देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये।
ये रेड एग्लोनिमा, ग्रीन, ये एग्लोनिमा सारे हैं मेरे पास ऑलरेडी। और ये सारे कैक्टस हैं, सक्यूलेंट हैं। आजकल ये बहुत ट्रेंड है कि आपको किसी को भी देना हो तो छोटा सा एक ट्रे गार्डन बना दें या एक छोटा सा सिरेमिक पॉट लें, उसमें प्यारा सा कोई, ये हमारी अपनी क्रिएटिविटी होती है ना, ऐसा पौधा लगा दें जिसको पानी थोड़ा कम चाहिए होता है, तो वो सक्यूलेंट्स होते हैं। सेंसिवेरिया बहुत अच्छे चलते हैं ऐसे में। कलांचू भी देखिए सक्यूलेंट ही है, कलांचू लगा सकते हैं, जेड प्लांट लगा सकते हैं। सेंसिवेरिया की छोटी वैरायटीज़ भी इस काम के लिए बहुत अच्छी रहती हैं जब हमें किसी को गिफ्ट करना होता है कोई प्लांट। तो एग्लोनिमा भी अच्छा रहता है, अगर जिसको हम दे रहे हैं उसको थोड़ी बहुत भी नॉलेज है तो एग्लोनिमा को भी कम पानी चाहिए होता है, संभाल लेगा जिसको हम देते हैं। बाकी ये जेड वगैरह, ये सेंसिवेरिया, ये बहुत अच्छे पौधे हैं किसी को जब हम देते हैं पौधा गिफ्ट, छोटा सा गमला लेके। देखिए कितना ब्यूटीफुली इन्होंने रखे हुए हैं, ये चीज़ अच्छी लग रही है। रेट्स आप देख लें, रे, मुझे रेट्स का आइडिया नहीं है क्योंकि मैंने कुछ ख़रीदा नहीं, थोड़ा मुझे हायर साइड में लगे रेट्स इनके। गमलों के रेट्स तो बहुत ज़्यादा हैं सिरेमिक पॉट्स के तो, और स्टैंड्स के मैंने पूछे नहीं, और पौधों के भी रेट्स नॉर्मल से थोड़े से हाई हैं। लेकिन बस आप इनको देख के कुछ आइडिया भी ले सकते हैं। और मैंने इसलिए बनाया कि जो प्लांट लवर्स होते हैं ना, उन्हें अच्छी लगती हैं ऐसी चीज़ें देखनी। तरह तरह के प्लांट्स हैं, ये देखिए ये सारे सक्यूलेंट्स हैं और बीच बीच में कैक्टस हैं। ये देखिए वैरायटी काफ़ी है इनके पास भी, और वैरायटी भी अच्छी है, मतलब वैरायटी मतलब तरह तरह के प्लांट्स हैं। और देखिए नंबर ऑफ़ प्लांट्स भी खूब हैं। ऐसी नर्सरीज़ में जब मैं जाती हूँ तो मुझे अच्छा लगता है, आइडिया लेना भी बहुत अच्छा लगता है। अगर आप प्लांट लवर हैं तो ऐसे nursery में जाके आप आइडिया भी ले सकते हैं कि हम किस तरह से लगा सकते हैं प्लांट्स को। ये देखिए गमलों की बहुत वैरायटी है, लेकिन बहुत महंगे, और इत, इससे भी ज़्यादा वैरायटी आपको जे के के में मिलेगी, और प्राइस उनके थोड़े से कम होते हैं और हम कम करा सकते हैं वहाँ पे एग्जीबिशन में। सिरेमिक पॉट्स में आजकल बहुत वैरायटी आने लग गई है।
बुद्धा प्लांटर हैं। ये देखिए, ये वो बाहर जो मैंने अभी दिखाया था, फेस प्लांटर मूछों वाला, हाथी वाले प्लांटर हैं, बुद्धा वाले हैं, फेस प्लांटर हैं, छोटे छोटे आउल वाले प्लांटर्स हैं। ये देखिए डाई, ये वो जो है उसके जैसा होता है जो डाइस वाला। ये देखिए चिड़िया लटकाने वाली पंपकिन जैसे। <laughs> इतनी वैरायटी आती है सेरेमिक्स में, सेरेमिक के पॉट्स में बहुत वैरायटी है आजकल, बहुत वैरायटी है। कप वाले प्लांटर मेरे पास हैं ऑलरेडी। सिरेमिक के बहुत वैरायटी मेरे पास भी इकट्ठी हो गई है। जबकि मैं ज़्यादातर आपने देखा होगा पौधे मिट्टी के गमलों में, ये देखिए ये अलग तरह के कुछ हैं, मिट्टी के गमले ज़्यादा यूज़ करती हूँ, लेकिन फिर भी धीरे धीरे करके मेरे पास भी काफ़ी सिरेमिक के प्लांटर्स इकट्ठे हो गए हैं। स्टैंड्स की भी बहुत तरह तरह की वैरायटी है। सिरेमिक में आजकल बहुत बहुत तरह के, एक मैंने ना छोटा सा वो भी देखा था, फवा पानी देने वाला वाटरिंग can होता है ना, बिल्कुल ऐसे तीन एक इंच का वाटरिंग can की शेप का प्लांटर। ये वाले जो हैं शैलो वाले, ये जो ब्राउन वाले हैं ये थोड़े से पोरस मटेरियल के बने हुए होते हैं, ये थोड़े से महंगे आते हैं बाकी वालों से। ये जो इस तरह के ब्राउन होते हैं इनमें से एयर पास होती है, तो इनमें बोनसाई वगैरह लगाए जाते हैं, तो ये एरिएशन भी देते हैं मिट्टी को, जैसे मिट्टी के गमले देते हैं ना उस तरह से। ये कुछ गमले रखे हुए हैं, ये बिल्कुल छोटे छोटे एक सिंगल सिंगल गमले के हैं ये, और ये भी नेट के छोटे छोटे से ये स्टैंड्स हैं। इनमें आप छोटे छोटे गमलों का दो तीन का एक ग्रुप रख दो ना सेरेमिक वालों का, किसी सेंटर टेबल पे रखना है तो बहुत खूबसूरत लगते हैं ये भी। ये बतख वाले हैं, प्लास्टिक के भी दिख रहे हैं प्लांटर्स। बस वैरायटी अच्छी है, बस फिर वही है रेट मुझे कुछ हायर साइड पे लगे। और बाकी मैं ऐसा कुछ मेरी मेरी ये जान मतलब पहचानी हुई जिसको कहते हैं ना, जहाँ हम जाते हैं यूजुअली, वो नहीं है। बस जैसे मैंने कहा यहाँ से पास हो रही थी, मैंने कहा चलिए आपको मैं भी देख रही हूँ, आपको भी दिखा देते हैं, बस उस वे में ये वीडियो मैंने बनाया है आपके लिए। कैलेथिया की देखिए वैरायटी है ये, ये वाला कैलेथिया अभी ठंड आ गई ना तो कुछ कुछ कैलेथिया बीच में ऐसे हो गए हैं।
ये सारे ड्रेसिना है इसमें, कवर्ड एरिया में काफ़ी रखे हुए हैं इन्होंने प्लांट्स। जीजी प्लांट है देखिए, आजकल एक ब्लैक जीजी प्लांट का बहुत फैशन हो गया है। थोड़ा सा डार्क कलर में, ब्लैकिश ग्रीन कलर में जीजी प्लांट बहुत मिलता है नर्सरीज में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, थोड़ा सा एंटरटेनिंग लगा हो, सूदिंग लगा हो आइज़ को, तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.